अच्छा जो वीडियो आप लोग देखने वाले हैं ये एक वर्ल्ड्स एक्सक्लूसिव वीडियो होने वाली है, जिसका मतलब ये है कि ये जो सेलफोन है ये पहली बार इसी वीडियो के अंदर दिखाया जाएगा। तो अगर आप एक यूट्यूबर हैं या आप इस कंटेंट को यूज़ करते हुए अपनी वीडियो बनाना चाहते हैं तो आई एम अलाउिंग यू कि आप इसको बनाएं। आ, हमेशा लोग कहते हैं लोग सपोर्ट नहीं करते, मैं सपोर्ट कर रहा हूँ। बस आ, अगर आप वीडियो यूज़ करते हैं मेरी कहीं पर तो उसका जो सोर्स है वो ज़रूर मेंशन कर दीजिएगा, और ये मत करिएगा कि डायरेक्टली यहाँ से कॉपी करके अपलोड किया हो, अदरवाइज़ आपको मैं स्ट्राइक इस वीडियो पे नहीं भेजूंगा। तो आप इजीली बना सकते हैं।
अस्सलाम वालेकुम this is Bilal from videowaliSarkar। और आज की वीडियो जो है मैं ये कहूँगा कि इस चैनल के ऊपर अपलोड होने वाली सबसे जो ज़्यादा क्रेजी वीडियोस है ना उनमें एक है। इनफैक्ट शायद अब तक की सबसे क्रेजी वीडियो, क्योंकि आज की इस वीडियो के अंदर जो फ़ोन मैं आपको दिखाने वाला हूँ ये एक वर्ल्ड्स एक्सक्लूसिव फर्स्ट लुक होने वाली है, जिसका मतलब यह है कि इससे पहले इस मोबाइल फ़ोन की प्रॉपर वीडियो किसी भी बंदे ने नहीं बनाई। ये मोबाइल फ़ोन अभी ऑफिशियल भी नहीं हुआ, लेकिन आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये मोबाइल फ़ोन दिखाने वाला हूँ। ये वही मोबाइल फ़ोन है जिसके रिलेटेड हमें काफ़ी लीक्स और रूमर्स देखने को मिल रहे थे, काफ़ी लोग तस्वीरों की बेस पे वीडियोस बना रहे थे, बट देन आई डिसाइडेड कि मैं आपको ये मोबाइल फ़ोन एक्चुअल में दिखाऊं, क्योंकि ये एक बहुत ही ज़्यादा क्रेजी डिवाइस है। आपको मेरी एक्साइटमेंट के लेवल से अंदाज़ा हो रहा होगा कि ये कोई आम डिवाइस नहीं है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ। और जिस फ़ोन की मैं आज बात कर रहा हूँ ये टेक्नो की तरफ से आता है, और फिर भी मैं इतना एक्साइटेड हूँ। इस मोबाइल फ़ोन का नाम है Tecno Phantom 10 या Tecno Phantom X, depending upon कि आप इसको क्या कहना चाहते हैं। और ये जो मोबाइल फ़ोन है ये टेक्नो की फैंटम सीरीज़ में आता है, जिसका मतलब ये है कि ये टेक्नो की टॉप एंड फ्लैगशिप लेवल की सीरीज़ है। ऑल दो ये मोबाइल फ़ोन टेक्नो की फ्लैगशिप सीरीज़ के अंदर आ रहा है, लेकिन इस मोबाइल फ़ोन का जो प्राइस टैग होने वाला है वो फ्लैगशिप वाला नहीं होने वाला। ये चीज़ मुझे क्लियर है। एग्जैक्ट प्राइस टैग जो है वो मुझे नहीं बताया गया, तो I can not diverge on that. लेकिन मैं ये ज़रूर बता सकता हूँ कि ये जो मोबाइल फ़ोन है ना, अगर ये लॉन्च होता है तो ये आपको सरप्राइज ज़रूर करेगा, क्योंकि जो स्पेसिफिकेशन इस मोबाइल फ़ोन के अंदर लगाए गए हैं वो आप सोच ही नहीं सकते कि टेक्नो किसी मोबाइल फ़ोन में देगी। तो इस मोबाइल फ़ोन का ज़रा डिज़ाइन जो है पहले उस पर नज़र डाल लेते हैं। वेल, ये जो मोबाइल फ़ोन है बैक साइड पर एक ट्रिपल कैमरा सेटअप के साथ आता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो मेन कैमरा है वो काफ़ी बड़ा है। इसकी डिटेल्स मैं आपको आगे चल कर देता हूँ, ये बहुत ही क्रेजी चीज़ है। इसके अलावा जो बैक है उस पर Tecno Phantom जो है वो लिखा गया है और ये नीचे वाली साइड पर लिखा हुआ है। उसके अलावा कुछ और टेक्स्ट है जो कि फाइनल वर्जन पर नहीं होगा। जैसे मैंने बताया है कि this is the world exclusive look जो कि आपको देखने को मिल रही है। यहाँ पर एक आई आर फोकस दिया गया है, तो फोकसिंग जो है इस मोबाइल फ़ोन की काफ़ी ज़्यादा तेज़ होने वाली है। ये जो ट्रिपल कैमरा सेटअप है इसमें मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का दिया गया है। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि इस सेंसर का नाम है सैमसंग जी एन वन सेंसर। अब सैमसंग जी एन वन सेंसर जो है, अगर मैं आपको दूसरी डिवाइसेस बताऊं जिनमें आया है तो वो सब फ्लैगशिप लेवल की डिवाइसेस थी।
और इनमें Vivo X60 Pro Plus जैसे फ़ोन्स थे जो कि बिल्कुल ही टॉप एंड पे आते हैं ना फूड चेन के। तो बड़ा इंटरेस्टिंग चीज़ है कि वो वाला सेंसर इनने यहाँ पर लगा दिया है। इसके अलावा अगर आप फ़ोन की लुक देखते हैं तो एक चीज़ आप नोटिस करेंगे कि ये बहुत ज़्यादा कर्व है। अब ये कर्व सिर्फ बैक साइड से नहीं है बल्कि इवन फ्रंट साइड से भी कर्व है। यहाँ पर फ्रंट साइड पर जो डिस्प्ले लगाया गया है वो एक काफ़ी बड़े साइज़ का डिस्प्ले है और दोनों साइड से मुकम्मल तौर पर कर्व है और ये एक कर्व एमोलेड डिस्प्ले है। तो यहाँ पर टेक्नो के इस फ़ोन के अंदर मेरे ख्याल से पाकिस्तानी मार्केट में पहली बार हमें एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल रहा है और वो भी एक कर्व एमोलेड डिस्प्ले है। और उसके अलावा यहाँ पर इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर को भी दिया गया है। तो काफ़ी हद तक जो फ्लैगशिप वाले वाइब्स हैं वो यहाँ पर आ रहे हैं। एक और चीज़ जो कि यहाँ पर आप लोग नोटिस करेंगे जब आप इस मोबाइल फ़ोन को यूज़ करेंगे, होपफुली ये पाकिस्तानी मार्केट में आएगा, तो वो ये है कि इस मोबाइल फ़ोन के अंदर जो डिस्प्ले लगाया गया है वो एक फास्ट रिफ्रेश रेट वाला डिस्प्ले है। यहाँ पर 90 हर्ट्ज एमोलेड को यूज़ किया गया है, तो आपको जो हाई रिफ्रेश रेट है वो भी देखने को मिल जाएगा। इस मोबाइल फ़ोन के अगर आप इंटरनल स्पेक्स पे जाते हैं तो यहाँ पर मीडियाटेक का हीलियो जी नाइन्टी फाइव का चिपसेट यूज़ किया गया है जो कि एक बहुत ही ज़्यादा पावरफुल चिपसेट है। फ्रंट कैमरा जो है वो 48 मेगापिक्सल का लगाया गया है और बैक कैमरा तो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि सैमसंग का जी एन वन सेंसर है। मैंने अभी ये एक प्रोटोटाइप यूनिट है और इस पर कुछ तस्वीरें खींची हैं और honestly I am blown away by the results जो कि ये सेंसर प्रोड्यूस कर रहा है। आ, इसके अंदर जो डिटेल है वो बहुत ज़्यादा है और ये तस्वीर जो कि देखने में आपको एक काफ़ी डिसेंट तस्वीर लग रही होगी, बिल्कुल भी अच्छी लाइटिंग में नहीं ली गई। यहाँ पर बड़ी बुरी लाइटिंग थी लेकिन इसने उसको काफ़ी अच्छी तरह से जो है वो एडजस्ट कर लिया है। इसके अलावा यह मोबाइल फ़ोन जो है 33 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ आने वाला है और मैं अभी इसका प्राइस टैग तो रिवील नहीं कर सकता, लेकिन मैं ये गारंटी कर सकता हूँ कि शायद ये पाकिस्तानी मार्केट का सबसे सस्ता हैंडसेट बन जाए जो कि मल्टीपल कैटेगरीज के अंदर होने वाला है। तो I just can not reveal the price tag right now, लेकिन ये मोबाइल फ़ोन बहुत ही क्रेजी होने वाला है। और एक और चीज़ है भाई, ये सीधा खड़ा भी हो जाता है, ये भी एक फीचर है कुछ लोगों के लिए। नीचे वाली साइड पर आपको टाइप सी की पोर्ट देखने को मिल जाती है, हेडफोन जैक अवेलेबल है और यहाँ पर जो बॉडी है वो एल्यूमिनियम की बनाई गई है, जबकि बैक साइड भी ग्लास है और फ्रंट साइड पर भी आपको जो ग्लास है वो देखने को मिल जाता है। और फ्रंट कैमरा जो है वो एक सिंगल कैमरा नहीं बल्कि एक ड्यूअल कैमरा है, तो आप यहाँ पर दोनों कैमरास का जो यूज़ है वो कर सकते हैं। इसकी अगर आप वीडियो साइड की बात करते हैं तो दोनों फ्रंट और बैक कैमरा 4K video recording की जो ऑप्शन है उनको सपोर्ट करते हैं। अल्ट्रा वाइड पे जाएंगे तो 1080p video resolution है और फ्रंट और बैक दोनों के अंदर ही आपको इमेज स्टेबलाइजेशन की जो ऑप्शन है वो देखने को मिल जाती है, जो कि अगेन मेरे लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। यहाँ पर वीडियो के अंदर बोके इफेक्ट भी दिया गया है, अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा भी दिया गया है और वो सब चीज़ें दी गई हैं जो यार आप एक प्रॉपर फ्लैगशिप फ़ोन से एक्सपेक्ट कर सकते हैं। आ, मुझे इसके प्राइस टैग का आइडिया है किसी हद तक, लेकिन I can not reveal it right now because उस चीज़ पे अभी भी काफ़ी ज़्यादा जो चीज़ें हैं वो चेंज हो रही हैं और हो सकता है कि मोबाइल फ़ोन जो पाकिस्तानी मार्केट में आया तो इसके अंदर कुछ चीज़ें और भी चेंज कर दी जाएँ, क्योंकि this is an early prototype जिसकी पहले तस्वीरें लीक हो रही थी। मैंने डिसाइड किया कि मैं आपको दिखा दूं बिकॉज मैं ये नहीं चाहता था कि मैं सिर्फ तस्वीरों की बेस पे वीडियो बना दूं। तो आई हैड दिस फ़ोन और मैंने सोचा मैं आप लोगों को इसकी मुकम्मल जो वीडियो है वो बना के दिखा दूं। फाइनल चीज़ जो मैंने चेक करनी है वो इसकी सिम सिचुएशन है, तो मैं यहाँ पर सिम का जो टूल है वो ढूंढ लेता हूँ। ओके भाई, सिम सिचुएशन जो है उसको भी हम चेकआउट कर लेते हैं और यहाँ पर आपको कोई सरप्राइजेस देखने को नहीं मिलते। आपके पास दो सिम और एक मेमोरी कार्ड की जो ऑप्शन है वो अवेलेबल है। टेक्नो ने जब अपना फ्लैगशिप बनाया है तो उनने इस तरह की हरकतें नहीं की कि सिम कार्ड निकाल दें या कुछ मेमोरी कार्ड की ऑप्शन ना दें, सब कुछ अवेलेबल है। देखने में ये जो डिवाइस है हर लिहाज से बहुत ज़्यादा प्रीमियम फील हो रही है यार। इस मोबाइल फ़ोन के अंदर हर चीज़ जो है ना उसको बहुत ज़्यादा पॉलिश किया गया है, इसके जेस्चर्स काफ़ी अच्छी तरह से काम कर रहे हैं। और अगेन सबसे बड़ा जो इसका हाईलाइट है मेरे ख्याल से इसका डिस्प्ले होने वाला है, जो कि इस प्राइस कैटेगरी में जहाँ पर ये लॉन्च होगा पहली बार होगा कि हमें एक एमोलेड कर्व स्क्रीन देखने को मिल रही है। मैं सिर्फ इतना कहूँगा, चैनल पर नया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं कोशिश करूंगा कि इसी तरह की लीक वीडियोस जो है वो आप लोगों के लिए और लेकर आऊँ। मैं ऐसी लीक नहीं बनाता जहाँ पर मेरे पास डिवाइस मौजूद ना हो। कोशिश करता हूँ कि अगर कोई बहुत बड़ी चीज़ ना हो तो मैं प्रॉपर जब तक चीज़ सामने ना आ जाए तभी बनाऊँ। This is a world's exclusive, तो मैं चाहूँगा कि ज़रा आप लोग भी इसको सपोर्ट करें और अगर आप इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं तो करें, बिकॉज मेरे लिए तो ये इंपॉर्टेंट है ही, लेकिन पाकिस्तान की टेक कम्युनिटी के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमने ये पाकिस्तान में पहला नहीं किया, हमने ये पूरी दुनिया में पहला किया है, तो उस चीज़ को प्रमोशन मिलनी चाहिए। सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आप नहीं किया हुआ, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दूसरा शेयर कर दीजिएगा। इस वीडियो में इतना ही। This is Bilal signing off, अल्लाह हाफिज़।